हेलो दोस्तों, techno vikrant में आप सभी का स्वागत है। यहाँ पर इस वीडियो में मैं आपको Realme 7 Pro के Realme UI 2.0 के जुलाई मंथ के न्यू स्टेबल अपडेट के बारे में बताऊंगा और ये अपडेट आपके मोबाइल में कब तक देखने को मिलेगा और क्या है इसका अपडेट लॉग, सभी कुछ बताने वाला हूं दोस्तों। पूरा वीडियो देखिएगा, लेकिन उससे पहले पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बजाइए, ऑल कीजिए ताकि हमारे वीडियो के सब नोटिफिकेशन मिल जाए जैसे ही हम एक न्यू वीडियो अपलोड करते हैं। अब यहाँ पर Realme वालों ने Realme 7 Pro के अंदर Realme UI 2.0 का जुलाई मंथ का न्यू सॉफ्टवेयर अपडेट जो है रोल आउट करना चालू कर दिया है। यहाँ पर देखेंगे Realme 7 Pro का मॉडल नंबर RMX2170 है और इस नए अपडेट का जो वर्जन है c.23 है और इसका जो साइज है आठ सौ इक्यासी एम बी का है और ये ऑफिशियल अपडेट है दोस्तों। और इसका रोल आउट डेट जो है 6/7/2021 का है। तो ये था दोस्तों बेसिक सॉफ्टवेयर इंटरफेस। और अब बात करते हैं इसके अपडेट लॉग की। तो यहाँ पर सबसे पहले चेंज की बात करें तो सिक्योरिटी के अंदर फिफ्थ जून 2021 का एंड्रॉयड सिक्योरिटी पैच मिलता है। जी हाँ दोस्तों, ये जुलाई मंथ का अपडेट है, जुलाई मंथ में रोल आउट हो रहा है, लेकिन जून मंथ का सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो यहाँ पर सिस्टम के अंदर सिस्टम के पूरे स्टेबिलिटी को इम्प्रूव किया है, जिससे कि और भी बेटर एक्सपीरियंस देखने को मिलता है इस अपडेट के बाद। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो फोन के अंदर अगर दोस्तों आपको फोन वगैरह आता है तो उस टाइम पर रिंग तो बजता है लेकिन वाइब्रेट नहीं हो पाता था लॉक स्क्रीन कंडीशन में, वीआईपी कांटेक्ट हो या फिर अन्य अदर कॉल हो, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो चार्जिंग के अंदर यहाँ पर दोस्तों फ्लैश चार्जिंग एनिमेशन जो रहता है वो ठीक से वर्क नहीं कर पाता था, तुरंत दिखाई नहीं दे पाता था चार्जिंग में कनेक्ट होने के बाद, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। इसके अलावा बात करें अगले चेंज की तो कैमरा के अंदर यहाँ पर दोस्तों अगर आप नाइट मोड में फोटो वगैरह लेते हैं तो उस टाइम पर इमेज में नॉइस देखने को मिलता था, तो उस प्रॉब्लम को इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर अगर आप डार्क कंडीशन में फ्रंट कैमरा से फोटो वगैरह लेते हैं तो स्क्रीन फ्लैशिंग या फिल लाइट फ्लैशिंग होता है स्क्रीन जो है, तो वो ठीक से वर्क नहीं कर पाता था, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पर अगर आप फोटो वगैरह लेते हैं तो जो टाइमर ऑन करने के बाद फोटो क्लिक होता है उसमें प्रॉब्लम होता था दोस्तों, तो उस प्रॉब्लम को भी इस अपडेट के थ्रू फिक्स कर दिया है। तो यह था दोस्तों Realme 7 Pro का full update log change log. दोस्तों ये अपडेट आपको मिला है कि नहीं मिला है मुझे कमेंट करके जरूर बताना, और अगर नहीं मिला होगा तो वन वीक वेट कर लीजिए दोस्तों, वन वीक के अंदर डेफिनेटली ये अपडेट जो है आपको मिल जाएगा। तो इतना ही था दोस्तों इस वीडियो में। वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक करना ना भूले। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care दोस्तों।